नमस्कार, स्वागत है आपका Waqt India में। आज हम Kashmir सूबे के सोपोर इलाके में आए हैं। आपको पता है यहाँ पे काफ़ी जो पसमानदा आसपास के दूर दराज के लोग आते हैं और उनके लिए प्राइमरी हेल्थ सेंटर बनाए जाते हैं और उनका दावा भी किया जाता है कि उनको चलाया जाएगा और जो प्राइमरी लेवल पे जो लोगों को है वो जो सुविधाएं हैं मुहैया करवाई जाएंगी। लेकिन हमारे सामने ये ताज़ा मिसाल है सरकार की अनदेखी की और ख़ासकर एक बदा मजाक है जो यहाँ के लोगों के साथ है। 2007 में इस बिल्डिंग का काम शुरू हुआ था। ये प्राइमरी हेल्थ सेंटर है सोपोर का और तकरीबन आज 2020 आ गया और ये काम भी अभी कंप्लीट नहीं हो पाया है और इसके बाद अब यहाँ पे काम बंद भी कर दिया गया है। इसको देख के अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि अब तक लाखों रुपए इसके ऊपर खर्चा हो चुका है। और कोविड नाइन्टीन के केस भी सोपोर में काफ़ी ज़्यादा हैं, क्योंकि यहाँ पे जो क्वारंटाइन सेंटर हैं सरकार की ओर से कई स्कूलों को बनाया गया है या उसकी कोई फैसिलिटी जो अन्य फैसिलिटी है वो लोगों को दी गई है। लेकिन ये प्राइमरी हेल्थ सेंटर अगर होता, यहाँ पर कामकाज होता, तो यहाँ के लोगों को कितना फ़ायदा पहुँचता। मतलब यहाँ के लोग आप समझ सकते हैं जो अभी Kashmir सिटी में जाते हैं या बाकी इलाकों में जाते हैं तो यहीं पे उनका ट्रीटमेंट होता और वो ठीक हो जाते। लेकिन सरकार की अनदेखी का हिसाब आप यहाँ से लगा सकते हैं कि यहाँ पे जो खिड़कियाँ हैं, कभी यहाँ पे शीशे भी लगाए गए थे, वो भी टूट चुके हैं। ताला आप देख सकते हैं, वो ताला लगा हुआ है। और कितनी बड़ी ये बिल्डिंग है, ये डबल स्टोरी बिल्डिंग है और काफ़ी जो इसका एरिया है वो भी बहुत ज़्यादा है। स्थानीय लोगों का ये भी गुस्सा है कि उनसे वादे किए जाते हैं विकास के, लेकिन विकास के वादों की आप ये मिसाल देख सकते हैं, ताज़ा मिसाल है कि विकास तो करने की बात की जाती है लेकिन उसका फ़ायदा आम लोगों तक पहुंच नहीं पाता है, जिससे उनके जो मसाइल हैं वो ज्यों के त्यों रहते हैं। हमारे साथ कुछ लोग हैं यहाँ पे जो स्थानीय लोग हैं सोपोर के। आप मुझे बताएं <coughs> इस बिल्डिंग का काम कब शुरुआत हुई थी?
जी, इस बिल्डिंग का काम 2007 में हुई थी, संग बुनियाद रखी है उसकी। उसके बाद ये थोड़ा सा कुछ दिन, कुछ साल लगे इसको तैयार होने में। तो आज 2020 चल रहा है, अभी ये मतलब 10-15 सालों में तैयार नहीं, कम, मुकम्मल नहीं हुई है। लोगों के अंदर काफ़ी गम गुस्सा का लहर पड़ी है। उसके यहाँ करीबन पंद्रह गाँव हैं उसके आसपास इर्द गिर्द जो है बोटिंगों का हेल्थ प्राइमरी सेंटर है, यहाँ पे आप देख रहे हैं। पंद्रह गाँव उसके आसपास हैं जो जिसकी वजह से मतलब जो यहाँ आएंगे इलाज करवाएंगे, मतलब उनको सोपोर दूर पड़ता है, बारामूला दूर पड़ता है। अगर ये तैयार हो जाएगा पंद्रह गाँवों को बहुत ही आसान हो जाएगा ये। मगर कई बार हमने यहाँ धरने भी दिए हैं, कई बार हमने मतलब प्रोटेस्ट भी किया है, कई बार हम आला हुकाम के पास भी गए हैं।
तो वजह क्या बताई जाती है? आप इतने साल हो गए, यहाँ के तमाम लोग गए होंगे, जो आला कमान है प्रशासन के पास गए होंगे, उनकी क्या दलील है?
वो वो कहते हैं कि आप आज आज आएँ, कल आएँ, परसों आएँ, दस, एक महीने के बाद, साल के बाद इसको हम चालू करेंगे। इसमें कुछ जो जिसकी जिसने बिल्डिंग बनाई है वो कोई नबाट नबाटा की वजह से कोई है वो वो कोई है ना वो ठेकेदार की वजह उनके उनके हमने पैसे थोड़ा सा पेंडिंग है अभी उनके पैसे बराबर नहीं हुए हैं।
तो इसका फाउंडेशन स्टोन किसने रखा था यहाँ पे? कि जब
अब्दुल रशीद डार जो डांगरपोरा में रहते हैं उसने रखा है एमएलए था वो। लेकिन जब
तो एमएलए साहब जब गए सा, साथ में काम भी बंद करवा गए हैं।
जी बिल्कुल उसने काम बिल्कुल बंद किए हैं उसके बाद उसने यहाँ देखा भी नहीं है और काम हुआ है यहाँ शीशे देखे आप देख सकते हैं शीशे भी लगाए हैं वो भी टूटे हुए हैं लेकिन अधूरा ही रह गया अभी हमारा एक हॉस्पिटल। अभी कुछ नहीं हुआ है।
तो जो नई हुकूमत यहाँ पे आई, नए एमएलए आए, ये यकीनन ये बात तो सामने आई होगी कि उन्होंने ये वादा किया होगा कि मुझे जिता दो, मैं आते ही इसको ठीक करवा दूंगा,
बिल्कुल हमारी जो कोशिश रहती है कि कोई एमएलए आए और वो हमें कुछ अच्छे अच्छे काम दिलाए, जैसे रास्ते, ये हॉस्पिटल हमारे, लेकिन कुछ भी नहीं उन्होंने किया।
लेकिन वो भी नहीं करवा पाए।
ये जो हॉस्पिटल उसने बनाए हैं वो भी अधूरा है, तब से नहीं आए हैं, ऐसे ही पड़े रहते हैं ये हॉस्पिटल। हमारे जो पेशेंट होते हैं बहुत दूर जाना पड़े पड़ता है, सोपोर या बारामूला, वहाँ भी कहते हैं वहाँ बड़ा हॉस्पिटल है, उसको क्यों नहीं चलाते हैं, लेकिन ऐसे ही रहा ये अस्पताल।
मतलब ये लोगों का कहना है कि ये सोपोर का गांव है और इसके आसपास पंद्रह गांव और भी हैं, और लेकिन इनको उसके बावजूद छोटी सी बीमारी के लिए भी सोपोर के जो सिटी का इलाका है वहाँ जाना होता है, वहाँ इनका पैसा लगता है, टाइम लगता है और पेशेंट की तबीयत बिगड़ जाए रास्ते में इसका भी कोई भरोसा नहीं होता है। तो ये तमाम तरह के जो हम जब भी ये दावे किए जाते हैं कि हमने विकास किया है और हम ज़मीनी स्तर पर आकर उसको जब चेक करते हैं तो ऐसा कुछ देखने को मिलता नहीं है। विकास के नाम पे धोखा किया जाता है लोगों के साथ और इन लोगों की आवाज़ सुनने भी कोई आता नहीं है। आज Waqt India की टीम ने इनकी आवाज़ उठाई है और हमें उम्मीद है ये प्रशासन के उन लोगों तक पहुंचेगी जिनकी कथनी और करनी में फ़र्क है। अभी के लिए इतना ही, इजाज़त दीजिए, राजन वैद।